अगर आपके सरीर में भी दीख रहा है ऐसा कुछ तो आपका लीवर हो रहा है पूरी तरह से डैमेज समय रहते जान लें कहीं देर न हो जाए नमस्कार दोस्तों स्वागत है रोगनुसार में एक बहुत ही खास और बहुत ही इंपोर्टेंट वीडियो के साथ दोस्तों लीव को सबी बिशाक पदार्थोस को ब्लड से छान कर हमारे मूट के रास्ते बाहार निकालती है इसलिए एगर केडिणी में कोई डियेज होती है यह फिर कोई इणफिक्षन होता है तो हमें बहुत ही बड़ी परसानी होती है दोश्टों लिवर से ही जुड़ी सामान जेनिटिक्स समस्या भी हो सकती है लेकिन अधिकतर मामलों में लिवर की समस्या कई प्रकार के कारणों के कारण होती है एक इंसान का सरीर कई अंगों से मिलकर बना होता है किसी व्यक्ति के सवस्थ जीवन के लिए उसके सभी अंगों का ठीक से काम करना बहुत ही जरूरी होता है यदि किसी सखस के सरीर का एक अंग भी खराब हो जाए तो उसका जीवन नरक जैसा हो जाता है और फिर एक निश्चित समय के बाद उसकी मिलक्ति भी हो सकती है जबकि हमारे सरीर में ऐसे कई अंग होते हैं इसलिए अगर समय पर इसके सहील अच्छा को पहचान लेते हैं जान लेते हैं तो हम कई बिमारी उससे बस सकते हैं लेकिन इससे जानने के लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपसे कोई भी खास जानकारी छुटे तो वीडियो को अंतर तक जरूर देखें दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कना ना भोलें इससे हमारा मोटिवेशन अप होता है साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाने के साथ ही आल नोटिफिकेशन को जरूर आन कर लें ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मुबाइल पर मिल जाए इसके लिए आल नोटिफिकेशन को जरूर सेलेक्ट करें नमबर एक दोस्तों नीद में खलल होना भी लीवर से संबंधित बिमारी के संकेत है आपको बता दें कि अगर आपके नीद में परसानी हो रही है तो आप लीवर की समस्या से ग्रसित है नमबर दो दोस्तों अगर थोड़ी सी चुट लगने पर भी आपके सरी से ज़्यादा मातरा में खून निकलने लगता है तो ये लीवर कमजोर होने का संकेत हो सकता है दरसल खून जमाने के लिए जिस प्रोटीन की जववत होती है वो लीवर ही बनाती है लीवर के खराब होने पर सरीर में इस प्रोटीन की कमी हो जाती है नमबर तीन दोस्तों अगर आपका दिमाग सुच्ट हो गया है और आपकी यादास से दुरुस्त नहीं रहती तो ये लीवर खराब होने का संकेत है लीवर बॉडी में टॉक्सिंस नहीं निकाल पाता तो ये ब्रेन में जमा होने लगता है जिससे यादास कमजोर होने लगती है अगर आपकी आदास कमजोर महसूस हो रही है तो आप डॉक्टर से तुरण संपर करें दोस्तों मूँ या सांसों से बदबू आने पर हम अक्सर इसे मूँ के गंदगी से जोडते हैं मगर आपको जानकर हैरानी होगी कि मूँ से आने वाली बदबू लेवर की समस्या का भी संकेत हो सकती है दरसल लेवर सिरोसी जैसी समस्या होने पर खोन में मौझूद डाई मिथाईल सालफाइर के कारण आपकी सांसों में फलो जैसी महक आने लगती है नमबर पांच जहां दोस्तों हर वक्त थकान महसूस करते हैं और सिर्फ सोने और लेटने का मन करता है तो आपके लेवर में सिहत की कोई समस्या जरूर है आपके लेवर में कोई भी परसानी होगी तो आपको बहुत ही ज़्यादा थकान महसूस होगी